उन्हों के खिलाव, ऐसे ही कुछ कारे उनके मात्यम से हो रहे हैं, आमने लगता है। के एड्विजरी काउंसल, वो भी ऐसे लोगों से बरी होई हैं, जो जाने वाने उन्दू समाद के शक्रों हैं। उसी से पता लगता है कि हमको एड्वाई देवारे दों कैसे हैं। और एड्विजरी काउंसल ने एक बिल बनाया है। प्रिवेंशन आफ कमिनल और टार्गेटिर वाईलेंस। अब इस बिल के अमशार दो हिस्सों में समाद को बार दिया गया है। एक ग्रूप और एक अदर्स। ग्रूप के मतलब है अलपर संक्षा करता इसाहिर मुसल्मार। अदर्स के मतलब है हिंदू। इस बिल में सबसे बड़ी खास बात यह है। कि उन्होंने इस बात को ही माल कर दिया है। कि अपरादी के वल अदर्स यानि हिंदू ही हो सकते हैं। कि अपरादी इसाई और मुसल्मान नहीं हो सकते हैं। यह बात इसके बिल में जो बुन्यादी रूप में माने की नहीं है। एक तो अपरादी किसी मजभका ही हो सकता है। यह कैसा उनके मस्तिश पर उपड़ा है। और वो भी हिंदू धर्व का मानने वाला यही अपरादी हो सकता है। और अपराद के किसम क्या बताए रहे हैं। कि अगर किसी मुसल्मान को मानसिक लेश होता है। तो वो पिटिशन दाकिल कर देगा। और भी आश्चर की बात यह है। कि जब पिटिशन दाकिल करेगा कि को मानसिक लेश हुआ है। तो जिसके खिलाव करता है उसको बंदी बनाया जाएगा। उसकी जाइदात कुरक कर ली जाएगी। और उसको यह जानकारी नहीं होगी कि उसके खिलाव किसने मुकद्बा किया। उसको जानकारी ही नहीं होगी कि किसने मुकद्बा किया। कि उसका काम केवल इतना ही है कि उसको अपनी सफाई पेश करते पूरेगी अपना इनोसेंस उसको अपनी सफाई उसको देनी पड़ेगी के में आए ऐसा तो दुनिया में कहीं हुआ है कि किसी ने कुछ जुर्म किया हैं तो जिसने वखत्म दा है उसका पता भी नगए और गौण है और समैंने क्या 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 पूंद्स लगाया하는 और घ्री लगाया है तो उसके School के वाने हैं उसकी सुन्वाई होके पर जो लगाया है तहां तक सही है ऐसा नहीं होगा शफाई जिसके उपर जो लगाया उसको देना होगा ऐसा एक बिल्क ऐसा लोगों के मस्तिश्क में आया है यही एक बड़े आश्चर की बाते है और इस विशेफर क्योंकि विंदू समाच से सब्वंदिच यह सारा मिश्य है अभावेक है संतों के मन में इबातिया आई है इसके विरुप्त हमको कुछ करना चाहिए मुझे लगता है कि इसलिए गारा बारा दिसंबर को बहुत बड़े बड़े संत अमड़े सब बड़े आचारी सब्सक्राइब करना को पाइस के लिए हो सब्सक्राइब कि आने वाले चुहिलों में इसका दिर्वे यह हो आपको चुनाओं चल रहे हैं और सारे चार परसंट यह मुस्लिम मजभग के मानने वादों को खोबिशी का कोटत लेगा है हमरे कॉंस्टिटूशन में मजभग के आधार पर आरक्षण यह किये ही रही गए है इसके कारण से समाज जो पिछड़ रहे हैं उनको आगे बढ़ने के लिए आरक्षण जिया है इसलिए मजभग के आधार पर कोई आरक्षण का कंसेप्ट हमारे देश के नितर कॉंस्टिटूशन में है भी नहीं कॉंस्टिटूशन के विल दुशारे चार परसंट ओबीसी का कुटा दिया जाए आज 15 परसंट हमारे अंसुचित जातियों का है साथ परसंट यहीं ट्राइबल्स का है 27 परसंट ओबीसीस का है यह कि धर्म के आधार पर यह कोटा हमारे कॉंस्टिटूशन में ही नहीं है तो प्रॉवकर जी कहते हैं कि हमारा काम कानून बनाना है और सुप्रिम कोट उसको रित कर देगा यह उसका अभी आठ परसंट यह आंद्र प्रदेश ने कोटा कोटा कि रेजर्वेशन का निश्चित किया था हाई कोट उसको टर्डाउन कर दिया कॉंस्टूशन में ही नहीं है हमारे यह तो एक तरीके से हिंदू समाज के अथिकारों को समात्त किया लिए है वैसे ही यह हिंदू समाज देख रहा है हमारे प्रहान मंत्री ने कहा कि इस देश के सारी धन संपदा पर पहला अधिकार मुसल्मानों का है और दिखाई भी दे रहा है कि हिंदू के अधिकार समात्त किया रहे हैं उनके अधिकार बढ़ाय जा रहे हैं हिंदू का अधिकार तो हमारे राम जन्म भूमी पर भी नहीं चिकार किया है पर आश्चर है कि दुन्या में लोग आश्चर करेंगे कि इस देश के भीतर भगवान रहं का पैदा कहां पैदा हुए जहां सौक परुन हिंदू मानता है कि यह आयोध्या में इस इस इस्तान पर उनका जन्म को पुआ है जनाप कोटनों का जन्म को उसको भी साठ वर्ष लगते हैं और को दिड़ने करता है कि वह कुए राम का पैदा को लोगा अधिकार भारत पर है ऐसा अभी लगता नहीं है हुए जन्म को अधिकार के बाद अगर परकर तो उसको कहा जाता है कि पर ये और कमनल मने गाली। हिंदु एक गाली हो गया है। हिंदु एक गाली हो गया है। कि हिंदु होना एक अपराद हो गया है। और वास्तर भी जो बिल लाया गया है। यह सही लाया गया है क्योंकि हिंदु एने अपरादी। हिंदु यानि कमनल। यह तो धारना लेकर के हमारे देश के बितर जिनको हम धानमने प्रेक्षवाजी कहते हैं आज जीजे श्थिती है और हिंदों की भावना का कोई भी हिंदू गवभत्या को और सेहन नहीं कर सकते हैं यह हिंदू की परिभाशा करने हैं परिभाशा है मगर अभी बारवी जो योजना बनी है पच्चवत्षी उसमें बीफ का निर्यात यहां भारत में हो भारत को सबसे बड़ा मांस निर्यात का देश मनाना चाहते हैं उससे हजानों करूर की आमदरी करना चाहते हैं उसमें गवमांस बफ़लो का भामांस शीप और गोट ऐसे चार प्रकार हैं उसमें से 55 प्रतिशत यह वीफ का एक्सपोर्ट करने की जो जना उनकी मनी है अब इस देश के भीतर जहां गव के प्रतिशत प्रकार की भक्ती भावना है और भक्ती भावना ही नहीं है वो हमारे खेती का हमारे जैवी खेती का मूल अधार भी हो है आज सब लोग मानते हैं कि खार जो गव से और गवश की गोबर से बिंती है उसकी जो उत्पार है उत्पादन है उसमें सारे ही तत्व है जो समार मनुश को चाहिए जो केमिकल खार है इससे रोब उत्पन होते हैं और इसलिए दुनिया भर में सब लोग जैवी खेती की बात जब कर रहे हैं तो हमारे हाँ पर जैवी खेती शवापत हो जाए इसके लिए लोग की लिए हट्या करी जा रहे हैं देश को किधर ले जा रहे हैं ये बहुत बड़ा मिशे है और ये लिए